हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों यहाँ पे जो आप home Theater देख सकते हो, इसको मैं repair कर रहा था और इसमें जो Problem था वो था Transformer का, जो कि इसका जो Transformer है बिल्कुल ये ख़राब हो चुका था, ये आउटपुट नहीं कर पा रहा था। ठीक है, यहाँ भी इसका जो है देख सकते हैं ये बिल्कुल गल चुका है इसका बॉबिन। तो सिंपली इसका सिर्फ Transformer ख़राब था। जब मैंने इसमें दूसरा Transformer लगा के जब मैंने इसमें कनेक्शन किया तो इसमें Problem मुझे क्या दिखा कि जो हमारा Transformer है दो सेकेंड के बाद इतना हीट होने लगता है कि हमारा ये पूरा Transformer गर्म हो जाता है। और यहाँ पे जो तिरपन निन्यानवे Diode होता है चार पीस, जो कि ब्रिज रेक्टिफायर बना होता है, वो भी गर्म होने लगता है। तो ये Problem क्यों होता है, इसके ऊपर काफ़ी सारे मेरे चैनल पे कमेंट आ रहे थे, इसलिए मैंने सोचा कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दूं ताकि आप लोगों को पता चल सके कि ये Problem किस लिए आता है। तो यहाँ पे जो मैंने Transformer चेंज किया और नए वाले Transformer को लगाया तो ये काफ़ी हीट हो रहा था सप्लाई देने के बाद। हालांकि मेरे home Theater में सप्लाई आता था, आगे जो पैनल होता है उसमें लाइट आता था, लेकिन यहाँ पे Transformer हमिंग और हीटिंग का Problem दिखता था और साथ ही यहाँ पे जो है Diode का हीटिंग दिखता है। तो इस कंडीशन में दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि जो आपका जो ये Transformer है वो प्रॉपर आपका जो है बारह जीरो बारह काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। कई बार क्या होता है कि इसमें एक ही सेक्शन काम करता है, जैसे जीरो बारह और एक बारह आपका काम नहीं करता तो ये सिंगल सप्लाई की तरह काम करता है। उस कंडीशन में भी जो है आपको ऐसा फॉल्ट देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसमें सप्लाई देना है। उसके बाद इस पे जो है आपको एसी पे जो हमारा मल्टीमीटर होता है, मैं आपको एक बार चेक करके दिखाई देता हूँ कि आपको किस प्रकार से जो है चेक करना है। इस Transformer में मैंने सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे देख सकते हैं ये स्पार्क कर रहा है। ठीक है, तो इसको हम क्या करेंगे कि एसी वाले पे रख के इसका वोल्टेज जो है हम चेक करेंगे कि जो हमारा बारह जीरो बारह है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो येलो वाला जो हमारा जीरो है यहाँ पे चौदह वोल्ट आ रहा है और उसके बाद ये चौदह वोल्ट यहाँ पे भी आ रहा है। मतलब Transformer जो है हमारा दोनों सप्लाई को प्रॉपर तरीका से हमारा आउटपुट कर रहा है। और जैसे ही मैं इसमें कनेक्शन करता हूँ तो हमारा ये Transformer और ये Diode हमारा हीट होने लगता है। ठीक है, अगर इसको आप ज़्यादा देर रखोगे तो आपका Transformer फिर से ख़राब हो जाएगा। इस कंडीशन में आपको अब क्या करना है, आपने इसका तो वोल्टेज चेक कर लिया कि यहाँ से किसी तरीके का फॉल्ट नहीं है, ये ठीक प्रॉपर आउटपुट कर रहा है। उसके बाद डायरेक्ट हम इसमें जो है इस Diode को एक एक करके चेक करेंगे कि हमारा जो Diode है बिल्कुल तरीका से सही है या ख़राब है। तो आइए हम इसमें जो है Diode को चेक करते हैं और एक एक Diode को हम यहाँ पे चेक करेंगे।
दोस्तों यहाँ पे जो आप Diode देख रहे हो, इसमें जो ये दूसरा वाला पिन है ये हमारा शॉर्ट है, ठीक है। ये मतलब बिल्कुल ओपन है, दोनों साइड से कंटिन्यूटी इसमें जो है बता रहा है। मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखा दूँ आपको। ये जो हमारा Diode है दूसरे नंबर वाला, ये वाला बिल्कुल तरीका से ये हमारा खराब है, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या दोस्तों कि ये डायरेक्ट जो हमारा शॉर्ट हो जाता है। इसी कंडीशन में जो हमारा ये Transformer था पहले वाला वो खराब हो गया है। तो इसमें क्या है कि एक Diode खराब है, हम उसको चेंज करेंगे, लेकिन सिर्फ यहाँ पे एक Diode खराब है, लेकिन हम इसमें क्या करेंगे, अगर चारों Diode हम अगर हम चेंज कर देते हैं तो और अच्छी बात है। हो सकता है कि एक Diode को चेंज करने के बाद अगला दूसरा कोई भी जो है हमारा खराब हो सकता है, क्योंकि सभी जो Diode लगा हुआ है एक साथ ही लगा है, इसलिए कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो चारों Diode को चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है Diode को चेंज कर दिया है, चारों Diode को। अब मैं इसमें जो है इस Transformer का कनेक्शन करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमारा Transformer है वो बिल्कुल तरीका से हिट नहीं होता है और हमारा जो ये home Theater है बिल्कुल तरीका से चालू हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने कनेक्शन कर दिया है और आइए अब इसमें जो है सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और हमारे home Theater में जो है सप्लाई आ चुका है। मैं यहाँ पे सबवूफर का वायर जो है कनेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सबवूफर वायर को कनेक्शन कर लिया है और इसके बाद अब मैं यहाँ पे जो है सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा home Theater है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है और यहाँ पे जो Transformer अब हीट भी नहीं होता है और यहाँ पे Diode भी अब हीट नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे जो, अ, हमारा एक Diode था वो बिल्कुल तरीका से हमारा शॉर्ट था। तो मैंने वहाँ पे सारे Diode को चेंज कर दिया है। अगर एक Diode शॉर्ट है तो आप चारों Diode चेंज कर दो तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ज़्यादा नहीं, दो से तीन रुपया में आपको वो Diode जो है चार पीस मिल जाता है मार्केट में, आप वहाँ से चेंज कर सकते हो। और उसके बाद मेरा जो Transformer है अब हीट भी नहीं होता है और यहाँ पे ये ज़्यादा जो है आपका Diode भी नहीं हीट होता है। तो, तो इस प्रकार से दोस्तों आपके home Theater में जो प्रॉब्लम आता है तो इस प्रकार से आप रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।